हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे UG PG कॉलेज एडमिशन्स के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद में आपको कैसे पता लग करें कि हमारा एडमिशन हुआ भी है या नहीं हुआ, यानी कि हम कैसे चेक करें कि हमारा एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ है। तो आज के इस वीडियो में हम पूरा डिस्कस करेंगे ट्रैक कैंडिडेट स्टेटस, यानी कि आज के इस वीडियो में अपना स्टेटस चेक करेंगे और स्टेटस चेक करने के बाद में हम पता लगाएंगे कि हमारा कॉलेज में एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो क्यों नहीं हुआ है, कैसे नहीं हुआ है, अगर हो गया है तो किस तरह से पता लगाएं कि हमारा एडमिशन हो गया है। तो पूरा वीडियो हम देख लेते हैं जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ सके जिस और आपको पता लग सके कि आपका जो स्टेटस है क्या शो कर रहा है और आपका एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक SbgChannel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही जानकारी पाने के लिए, और साथ ही इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों जब आप Official Website पर आते हैं तो यहाँ पर दिखाई देता है ट्रैक कैंडिडेट स्टेटस। क्या दिखाई देता है दोस्तों? Track candidate status. और इस स्टेटस पर लिंक पर क्लिक करके आपसे एप्लीकेशन नंबर पूछता है, साथ ही आपसे डेट ऑफ बर्थ पूछता है और एक कैप्चा कोड पूछता है। तो उस captcha code date of birth को आपको फिल करना है और फिल करने के बाद में हम देखते हैं हमारे सामने क्या इंटरफेस आता है। तो देखिए इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है और यहाँ पर आपको पूरा अपना स्टेटस दिखाई देता है। दोस्तों वीडियो को पूरा देखना है तभी आपको समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर दिखा है राउंड और यहाँ पर लिखा है रजिस्ट्रेशन, यहाँ पर registration payment, choice filling, choice lock, verified, allotment और एडमिटेड। ओके, अब यहाँ पर पूरा समझ लीजिए। देखिए अगर दोस्तों जब आपका फर्स्ट राउंड चल रहा था और फर्स्ट राउंड में आपने एडमिशन लिया था तो यहाँ पर लिखा है फर्स्ट राउंड और फर्स्ट राउंड के आगे लिखा है रजिस्ट्रेशन, यानी कि आपने रजिस्ट्रेशन कराया था इसलिए यहाँ पर चेक मार्क दिया है। अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं कराओगे तो यहाँ पर कोई भी चेक मार्क का ऑप्शन नहीं दिखाई देगा। इसके बाद जब आप रजिस्ट्रेशन पेमेंट कर लेते हैं तो यहाँ पर भी चेक मार्क दिखाई देता है। साथ ही आप Choice Filling करते हैं तो यहाँ पर Choice Filling का चेक मार्क दिखाई देता है। इसके बाद Choice Filling को लॉक करते हैं तो यहाँ पर चेक मार्क का निशान हो जाता है ऑटोमेटिक। और इसके बाद जब हम डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन कराने के लिए जाते हैं तो यहाँ पर भी हमको चेक मार्क दिखाई देता है और इससे हमें पता चल जाता है कि हमारे डॉक्यूमेंट है जो कि वेरीफाई हो चुके हैं। इसके बाद में जब मेरिट लिस्ट आती है और मेरिट लिस्ट में अगर हमको कोई भी कॉलेज अलॉट कर दिया जाता है तो यहाँ पर अलॉटमेंट के आगे राइट का निशान दिखाई देता है। और जब हम अलॉटमेंट लेटर आने के बाद हम अपनी फीस सबमिट कर देते हैं और अपना कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं तो यहाँ पर राइट का निशान आ जाता है, जैसा कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है दोस्तों। और इससे हमें पता चल जाता है कि हमारा जो कॉलेज है में एडमिशन है वो सक्सेस हो चुका है और आपको इसके आगे कोई भी प्रवेश प्रक्रिया नहीं करनी। इसके बाद हमें डॉक्यूमेंट सबमिट करने जाना होता है अपने कॉलेज में। ओके, ये तो हो गई फर्स्ट राउंड की प्रोसेस। अगर दोस्तों आपका फर्स्ट राउंड में कोई भी नाम आया नहीं आया, आपका जो नाम ना आया था CLC Round में या CLC सेकंड राउंड में नाम आया था, तो आपको कैसे चेक करना है देखिए। तो दोस्तों CLC Round में आपने एडमिशन लेने के लिए आपने क्या प्रोसेस किया था, आपने किया था CLC Round में। देखिए यहाँ पर सीएलसी का एक बॉक्स दिखाई दे रहा है, इसी के आगे लिखा है Choice Filling। दोस्तों आपको पता होगा जैसा कि अगर हम पहले रजिस्ट्रेशन करा सक करा लिए थे, उसके बाद में हमको केवल Choice Filling ही करानी होती। तो दोस्तों आपने Choice Filling करा ली होगी, तो जैसे ही आप Choice Filling करा लेते हैं तो यहाँ पर राइट का निशान दिखाई देता है और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं कराना पड़ता है हमको, इसलिए यहाँ पर क्रॉस का निशान दिखाई देता है। और यहाँ पर वेरीफाई के नीचे भी क्रॉस का निशान दिखाई देता है, क्योंकि हमारा जो वेरिफिकेशन होता है वो केवल एक ही बार होता है, जो हम करा चुके हैं फर्स्ट राउंड में, इसलिए हमारा जो वेरिफिकेशन हमको कराने की ज़रूरत नहीं है। ओके, ये प्रोसेस होता है CLC सेकंड राउंड या CLC फर्स्ट राउंड में, जब हमारा अलॉटमेंट लेटर नहीं आता, यानी कि हमारा फर्स्ट राउंड में एडमिशन नहीं हो ले पाते हैं, ठीक है। इसके बाद में क्या होता है, फर्स्ट राउंड में इनका अलॉटमेंट लेटर आ गया था, लेकिन उन्होंने क्या किया, एडमिशन नहीं लिया है उस कॉलेज में। तो दोस्तों जब आपका CLC Round में भी एडमिशन नहीं होता है तो इसी तरह का आपके सामने शो करता है, यानी कि यहाँ पर जो यहाँ पर राइट दिखाई देता है और यहाँ, यहाँ पर आपका क्रॉस दिखाई देता है। कब दिखाई देता है ऐसा? जब आपका CLC Round में भी एडमिशन नहीं होता है। लेकिन दोस्तों जब आपका CLC Round में भी एडमिशन हो जाता है तब आपके सामने किस तरह का मैसेज आता है, किस तरह का जो कि यहाँ पर चेक स्टेटस चेक जो कि शो करता है, अब मैं वो आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, लाइक करना है। तो देखिए दोस्तों, जब हमारा CLC Round में हम Choice Filling करा लेते हैं और Choice Filling कराने के बाद में क्या होता है, मेरिट लिस्ट आती है। तो मेरिट लिस्ट आने के बाद में हमको क्या करना होता है, अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना होता है। ओके, और जैसे ही आप अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करते हैं तो यहाँ पर चेक मार्क का ऑप्शन दिखाई देता है, लेकिन आप बोलोगे यहाँ पर तो क्रॉस दिखाई दे रहा है। जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर क्रॉस दिखाई दे रहा है। वो क्रॉस क्यों दिखाई दे रहा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। जब आप अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करोगे उस टाइम पर यहाँ पर शो जो कि राइट का निशान दिखाई देगा, लेकिन दोस्तों जैसे ही आप अपनी फीस को सबमिट कर दोगे, जैसे ही आप अपनी फीस को सबमिट कर दोगे एक हज़ार रुपये या दस रुपये जो भी आपकी फीस होती है, उस फीस को सबमिट करने के बाद में यहाँ से क्या होगा, जो राइट का निशान यहाँ पर ग्रीन कलर का राइट का निशान दिखाई देगा वो यहाँ से हट जाएगा। और हटने के बाद में जो राइट का निशान कहाँ पर लग जाएगा, एडमिटेड के नीचे लग जाएगा। कहाँ लग जाएगा दोस्तों, एडमिटेड के नीचे लग जाएगा। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? एक जो प्रोसेस होता है ना दोस्तों, केवल CLC Round के लिए ही होता है। दोस्तों आप लोग बोलोगे कि फर्स्ट राउंड के लिए तो ऐसा कुछ नहीं था, जब हम अलॉटमेंट लेटर आता था तो यहाँ पर ही राइट का निशान दिखाई देता था और जब फीस सबमिट कर देते तो यहाँ पर भी दिखाई देता था, लेकिन ऐसा इसमें क्यों नहीं हो रहा है? CLC Round में, CLC फर्स्ट राउंड में या CLC सेकंड राउंड में ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? तो यहाँ पर भी देखिए, जैसे ही आप अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करोगे तो यहाँ पर चेक मार्क दिखाई देगा, लेकिन जैसे ही फीस भर देते हैं यहाँ से चेक मार्क का निशान हट जाता है। तो दोस्तों वो इसलिए होता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जैसा कि आपको पता होगा कि जो फर्स्ट राउंड का अलॉटमेंट लेटर आता है ना, जो फर्स्ट राउंड का, तो वो होता है ना दोस्तों डायरेक्ट आता है। फर्स्ट राउंड में आपको पता होगा अलॉटमेंट लेटर डायरेक्टली आता था, लेकिन CLC Round में जो अलॉटमेंट लेटर आता है वो डायरेक्ट नहीं आता है। पहले क्या आती है, हमारी मेरिट पोजीशन आती है और मेरिट पोजीशन में नाम आने के बाद में इसके बाद में अलॉटमेंट लेटर आता है। लेकिन फर्स्ट राउंड में ऐसा कोई प्रोसेस नहीं होता था, फर्स्ट राउंड में डायरेक्टली हमारे अलॉटमेंट लेटर आते थे, इसलिए क्या होता था दोस्तों, हमारा राइट का निशान दिखाई देता था। लेकिन यहाँ पर CLC Round में जो डायरेक्टली ना अगर अलॉटमेंट लेटर पहले मेरिट पोजीशन आती है, मेरिट पोजीशन में अगर हमारा कॉलेज में, क्योंकि ये लिस्ट बनती है CLC Round में कॉलेज वाइज बनती है, कॉलेज की परसेंटेज के बेस पर बनती है, कॉलेज की सीटों के बेस पर बनती है, तो इसलिए क्या होता है जो यहाँ पर राइट का निशान दिखाई देता है उसी टाइम पर दिखाई देता है जब हम अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करते हैं। लेकिन दोस्तों जैसे हम फीस सबमिट कर देते हैं, यहाँ पर अलॉटमेंट लेटर के आगे राइट का निशान हटकर यहाँ पर एडमिटेड के आगे आ जाता है अलॉट जो कि राइट का निशान। अब दोस्तों आप बोलोगे कि अगर राइट अलॉटमेंट के नीचे यहाँ पर क्रॉस दिखाई दे रहा है और एडमिटेड के नीचे यहाँ पर राइट का निशान दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब क्या है, क्या एडमिशन हमारा हो जाएगा या नहीं होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अलॉटमेंट के नीचे जो क्रॉस का दिखाई दे रहा है निशान और एडमिटेड के नीचे दिखाई दे रहा है राइट का निशान, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यानी कि बस आपका क्या होना चाहिए दोस्तों, बस आपका क्या होना चाहिए, जो एडमिटेड है ना, एडमिटेड के नीचे राइट का निशान होना चाहिए केवल। क्या हमारा एडमिटेड के नीचे अगर आपका राइट का निशान है, भले ही यहाँ पर कोई भी जो कि राइट का निशान यानी ग्रीन निशान नहीं होना चाहिए, बस हमारा एडमिटेड के नीचे होना चाहिए। अगर हमारा एडमिटेड के नीचे यहाँ पर राइट का निशान है तो इसका मतलब हमारा एडमिशन सक्सेस हो चुका है, हमको अब किसी भी चीज़ की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि हमारा एडमिशन हो गया है। लेकिन दोस्तों लेकिन दोस्तों जब तक हमारा एडमिटेड के नीचे राइट का निशान नहीं आता है तो हमें चिंता करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि इसका मतलब होता है हमारा अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है। तो दोस्तों जैसे ही अलॉटमेंट लेटर आता है आपका CLC round, CLC second round, CLC third round में जब भी आपका अलॉटमेंट लेटर आता है तो यहाँ पर राइट का निशान दिखाई देगा। जब आप डाउनलोड कर लोगे और जैसे ही आप फीस सबमिट कर दोगे तो यहाँ से हटकर यहाँ पर जो कि क्रॉस हो जाएगा, यहाँ पर जो कि राइट हो जाएगा। इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपका एडमिशन सक्सेस हो चुका है, यानी कि इन कैंडिडेट का जो है एडमिशन सक्सेस हो गया है। अब इनको क्या करना होगा, जब कॉलेज खुल जाएंगे, जब कॉलेज ओपन हो जाएंगे तब उस टाइम पर जा कर के क्या करना होगा, अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा, यानी कि एक अलॉटमेंट लेटर का प्रिंट आउट जो कि और एक जो आप फीस सबमिट करोगे उसका प्रिंट आउट कॉलेज में ले जाकर सबमिट करना होगा। ओके, तो उम्मीद कर रहा हूँ पूरी जानकारी समझ में आ गई होगी अच्छे से। तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट करके जरूर बताना। इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।